Hello students, मैं C.A. सुनिल सेथी आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूँ और मैं आपको आज एक बहुत अच्छी खुशकबरी देना चाहता हूँ कि मेरे पुराने मित्तर C.A. दरवेश स्वामी जो हमारी मित्तर था पिछले 14 साल पुरानी हैं C.A. इंटर में एक साथ थे और इन्हों ने भी teaching के अंदर अपना करियर सुरुवात किया और मैं ने भी हम दोनों अपने Hometown सिर्शा हरयना में एक साथ टीचिंग करियर के शुरुवात करें थी। शुरुवात करने के बाद मैं दिल्ली के और मूव कर गया और C.A. दरवेश स्वामी जी सिर्शा में ही रह गए और यहां पर यह अडवांस अकाउंटिंग की टीचिंग देने लगे उसके बाद अब COVID में फिर जैसे मैं अपने हॉम टाउन पर था तो मैं इनसे मिला, इनसे मिलने के बाद जब मैंने को पता लगा कि इनका सिर्शा होम टाउन में बच्चों के प्रती, बच्चों के अंदर बहुत अच्छा एक नाम है तो मैंने इसको रिक्वेस्ट करी कि प्लीज अब आपकी यह जो क्वालिटी है यह पूरे इंडिया लेवल पर लोगों को पता लगनी चाहिए तो मैंने इनको बड़ी रिक्वेस्ट करी, रिक्वेस्ट करने के बाद इन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को असेप्ट किया और यह आज मैमरी क्राफ्टर के प्लाटफॉर्म पर बढ़ाने के लिए जो है रेडी हुए है और मैं इस चीज से बड़ा खुश हूँ कि मेरा मित्तर जो मुझसे किसी कारण से जो एक तरह से एक साथ काम करने का रिलेशन था वो दूर दूर हो गया तो अब उस वो दूरी अब खतम हो चुकी है तो मैं वैलकम करता हूँ मेरे मित्तर और अब अपने एकतरै से में राइट एंड C.A. दर्वेश स्वामी जी का जो अपने बारे में बताएंगे अपनी क्वालिफिकेशन से बारे में बताएंगे और इसके साथ साथ मैं आपको एक और बहुत बड़ी बात बताना चाहता हूँ कि अम Memory Crafters सिरफ EISM Audit तक ही सीमित नहीं होगा इसके साथ साथ CA Foundation Complete, CA Inter Complete और CA Final का Audit आप अल्रेडी जानते ही हैं तो ये सब चीजे भी Memory Crafters लेकर आए हैं में सब चीजे हम आपको अभी बताने वाले हैं हंजी स्वामी जी, first of all, welcome to Memory Crafters बहुत बहुत धन्यवाद CA Sunil Chethi जी का इतनी खूबसूरत इंट्रोड़क्शन के लिए थेंग्यू अच्छी अब Memory Crafters के अंदर हम पूरा Foundation Course और पूरा Inter Course launch करने जा रहे हैं इसके अलावा जो स्रिष्टी मैडम है वो आपको पता है audit का subject तो final का भूत अच्छे तरीके से कराई रहे हैं उनका भूत अच्छा response मार्केट में आ रहा है तो सबसे पहले मैं अपनी introduction दे दूँ I am a qualified chartered accountant, company secretary and MBA पिछले 10 साल से मैं face to face सिर्षा हरियाना में classes दे रहा हूँ और accounts का जो subject है वो जो मेरा है वो काफी पसंद किया गया है market के अंदर तो अब मैं memory crafters के platform पे CA foundation and CA enter both group के accounts की faculty के रूप में Swinil CTG के help से मैं आ रहा हूँ और इसके अलावा में आपको बाकी जो हमारे faculty members है उनको भी introduction उनकी देना चाहूँगा जो हमारी second faculty है वो CA रंजन शर्मा जी ये qualified chartered accountant है इसके अलावा ये B.com and BA की qualification भी इनके पास है इनके experience बगर के बारे में सेथी जी आपको बताएंगे देखिए जो अपने रंजन शर्मा जी है इने एट ये का teaching experience है हलांकि इनको chartered accountant बने हुए दो एक साल हुए है इनका experience जो है वो एट ये काफी टाइम से बच्चों को टीच कर रहे है है taxation और low इसमें इनकी बड़ी अच्छी mastery है बड़े interesting way में ये अपना taxation और low cover करते हैं तो ये अपने institute के अंदर CA foundation के अंदर business law और CA inter के अंदर taxation and corporate law के topic को deal करेंगे उसके बाद हमारी जो next faculty है बताएंगे वो है अंकित चावला जी ये एक mastermind person है mathematics के और इनके पास mathematics की सबसे highest qualification आप कहिए कि MSC in mathematics है और इसके अलावा ये CSIR का जो net की जो qualification है जो lecturer की qualification होती है वो भी qualification इनके पास है स्वामी जी मैं इनके बार में बता दूँ अनिल चावला जी मेरे relation में ही पढ़ते हैं मेरे मामा जी के बेटे हैं और जब मैं CA कर रहा था तो इन्होंने ही मुझे motivate किया था पढ़ने के लिए एक ये छोटे से village village से belong करते हैं उसके बाद इन्होंने net qualified किया और business mathematics के अंदर इनका mathematics के अंदर शिर्शा city के अंदर बहुत अच्छा नाम है तो ये highly qualified है I think lecturership के लिए भी ये qualified है ठीक है बाकी अपने को इन qualifications की ज्यादा knowledge नहीं है बट मैं इनके बारे में जानता हूं students के अंदर इनका एक तरह से नाम बोलता है अपनी next faculty के बारे में ब शाली बांसल जी ये क्या है इन्होंने दीसा का exam clear किया है सी ये बनने के बाद जो डीसा exam होता है इसके लावा chartered accountant तो ये है ही और बिकोंबी qualified है और इनके बारे में मैं आपको एक बात बता हूं जब हम सी ए करते थे तो हमने एक साथ सी जो है किया है तो जब हम पढ़ते थ तो हम ये सोचते थे यार ये कितना बढ़ते हैं ये बच्चे और आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि हमारे साथ एक कंदे से कंदा मिलाकर अपनी टीम का पार्ट बनेंगे जो कि अपने CA Foundation के अंदर Business Economics subject है उससे डील करेंगे और next faculty next faculty Sanjay Varma जी है ये हमारी टीम के सबस से experienced हमारे faculty member है ये MA in English है और इसके लावा इनोंने M.A.D. किया है जो कि Teaching Serated Qualification है अब इनके बारे में मैं आपको बता हूँ इन से मैंने मार भी खाई होई है ये Mr. Sanjay Varma जी मेरे school teacher है इनका teaching experience आप खुच समझे जिनोंने मुझे 11-12 में teach किया होगा तो उनका teaching experience कितना होगा इ इसे देखा जाए तो 20 years का है 12 years से ये teaching करने है और पिछले आठ साल से ये as a principal एक school चला रहे है इनको मैंने बहुत ज्यादा request पर ready किया कि sir मुझे सिरफ virtual में आपका एक English का lecture दे दीजिए क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि अपने CA industry के अंदर English के अंदर बच्चे जो है ना ब करना है तो उसमें क्या मैं बताओं तो इनों ने का की मेरी application skills के अंदर बड़ी mastery है और इनके इनको तो मैं बुड़ा personally जानता हूं बहुत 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 respected और बहुत अच्छे person है तो इनके साथ तो हमें इनका अशिरवाद और इनके साथ चलकर तो हमें और मज़ा आएगा next faculty के बारे में बताईए सर next है CA Kapil Meda जी सबसे जो practical subject जो हमारा जो कोष्ट और जो मारा management कानको subject है उसके ये master person है और ये पिछले 5 साल से teach करी रहे है qualification की charter accountancy तो ही है इसके अलावा become भी इनके पास है और कपिल Meda के बारे में बता दूँ ये भी हमारे friends है और हमारी अच्छी दोस्ती है और इसके साथ साथ इसके बारे में क्या है ये rank order भी है इनकी rank भी आई थी आप खुद सोची एक छोटे से शायर के अंदर इन्होंने स्रिस्टी सेटी इनके बारे में तो आप जानते ही है इनके अच्छा नाम हो रहा है आपने भी देखा होगा और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि CA final की market में भी मैडम ने अच्छा hold बना लिया है और इनकी सबसे specialist ये है कि ये charts के through और ICI के module को बहुत अच्छे से deal करते ह इनकी qualification भी chartered accountant है और B.com है और next उनके बारे में बताने की जरूरत है और मैं हूँ CS Tuneils 80 पिछले 7 साल का मुझे experience है teaching का इसका के अंदर अपना बहुत अच्छा नाम था और इसका का ही syllabus EIS के अंदर shift हुआ है और EIS SM के अंदर भी अपना बहुत अच्छा नाम है और अपनी से उसको याद करवा देते हैं ताकि वो exam में किसी भी तरीके से परिशान ना हो उसके हाथ में सारे के सारे हथियार हो तो इसी के साथ मैं आपको बता दूँ यह सारी faculties आपको CA Foundation CA Inter और CA Final के अंदर audit यह सब चीजे बड़े अच्छे तरीके से आप मान के चलना जिस तरीके स से Memory Crafter पीछे डील करता है वैसे ही और 24 into 7 basis service देने वाली यह faculties होंगी होप सो हम हमें जितना प्यार आप आपसे मिला है वैसे ही आप इन हमारी प्यारी प्यारी faculties को जो है प्यार देंगे